नमस्कार दोस्तों हमारी चैनल पर आपका हारदिक स्वाकत है दोस्तों आज की इस वडियो में मैं आपको एक ऐसे चमतकारी पत्थे के सेवन की विधी के बारे में बताऊँगा दोस्तों यदि आप इस पत्थे का हार रोज सेवन करेंगे तो आपको मरते दम तक सुगर, कोलोस्ट्रोल, मोटापा, हार्डिटेक, किसी भी परकार का कोई भी दर्द नहीं होगा और दोस्तो किड्नी में पत्री की समस्या का भी इससे कारगर कोई इलाज हो नहीं सकता दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं तेजपत्ते की और दोस्तो तेजपत्ते का उप्योग मसालों के रूम में किया जाता है यह आपके घर में जरूर मुझूद होगा तो चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं इससे होने वाले फाइदों के बारे में उसके बाद आपको बताएंगे इसके सेवन की सही विदी दोस्तो यदि आपको डाइबटीज की समस्या है और आप अपने सुगर लेवल को कंटोल करना जहाते हैं दोस्तो आपके लिए तेजपत्ता एक कारगर दवा की तरह काम करता है ये आपके सुगर लेवल को कंटोल करेगा और इस बीमारी से होने वाले कॉम्पलिकिसन से आपको बचा कर रखेगा सवसंत अंतर के लिए भी तेजपत्ता बहुत अधिक चमतकारी है दोस्तो तेजपत्ता खाने से खांसी, फुलियो, ब्रॉंकालिटिस, अस्थमा जैसी सांस से जुड़ी बीमारी उसे आपको तुरंत रहात मिलती है तेजपत्ते के आर्क में anti-inflammatory गुण पाये चाते हैं, इसलिए इसी सूजन कम करने में बहुत अधिक मददकार माना जाता है दोस्तो इसके अंदर anti-inflammatory गुण होते हैं, जिसके कान यहें दर्द को भी कम करने का काम करता है और अस्थमा जैसी बीमारी का एक कारगर इलाज है यदि सूजन की समस्य है या आप दर्द का इलाज करना चाहाते हैं, तब भी दोस्तो आप इसका सेवन कर सकते हैं क्योंकि इसकी पतियों में COX2 नामक अंजायम की गतिविदी को रोकने का गुण पाये चाता है क्योंकि ये इसमें एंटी फंगल कुन भरपूर मातर में होते हैं और इस फंगल इन्फेक्शिन के काना बहुत रहें कि बेमारियों का सिकार बनते हैं वजन को कम करने यदि आप वजन को कम करना चाहते हैं, तब आपको तेजपत्ते का सेवन करना चाहिए तेजपत्ता उन जड़ी बूटियों में सामिल है जो भूग को कंटोल कर सकती हैं इसके लिए इसका सेवन करने के बाद व्यक्ति अतरिक कलोरी लेने से बच जाता है और उसका वजन कंटोल में बना रहता है किड़नी की समस्याओं से भी बचाओ करता है तेजपत्ता किड़नी और पेसाब की नली में मुझूद पत्त्री के इलाज में तेजपत्ते के अर्ख का इस्तमाल बहुत अधिक परभावी है यह किड़नी की मासपेशियों को सीधे अराम देने में बहुत अधिक कार करें इसमें लोरिक एसिड पाया जाता है जो किड़नी की समस्याओं से राहत दिला सकता है दोस्तों इसमें यूरिनरी गुन होते हैं यह कि इसको लेने के बाद आपका यूरिन जादाता है जिससे कि आपकी बतरी यूरिन के रास्ते बाहर निकल जाती है और इसी से आपकी एक समस्याओं का और इलाज होता है आपके सरीर में जो भी गंदे पधार्थ हैं वो भी आपके सरीर से बाहर निकल जाते हैं और आपका सरीर बिलकुल साफ हो जाता है क्योंकि ये एवांचित चीजों को आपके सरीर से बाहर निकाल देते हैं दोस्तो कोलोस्टोल और दिल की बिमारियों के लिए जदी आपकी सरीर में बैड कोलोस्टोल बड़ा हुआ है और आप उसको कंट्रोल करना चाहते हैं ताकि आपको हार्ट अटेक और हार्ट ब्लोकिज या दिल की बिमारियों का सामना नहीं करना पड़े तो दोस्तो आपके पिले तेजपत्ता एक कारगर दवा है आप तेजपत्ते का परियोग करके हमारे दवारा बताए गई विदी से परियोग करके अपनी स्कोलोस्टोल की समस्या का इलाज कर सकते हैं और दिल की बीमारियों से बचे रह सकते हैं दोस्तों तेजपत्ता हमारी तवचा के लिए भी बहुत अधिकारग है, क्योंकि इसकी essential oil का इस्तमाल, बहुत सारे cosmetic समान बनाने, जैसे cream, in, साबुन बनाने में किया जाता है यह तवचा को गहराई से साब करता है, और दोस्तों आप इस तेजपत्ते का प्रयोग करके अपने चेहरे को खिला-खिला बनासकते हैं, बालों के लिए भी गुनकारी है तेजपत्ता, दोस्तों बहुत बार क्या होता है, कि fungal infection के कान हमारे बाल तूट जाते हैं, और यदि इस वज़े से आपके बाल जढ रहे हैं, तो आपको तेजपत्ता का सेवन करना चाहिए, क्योंकि इसके anti-fungal गुन, आपके इस समस्य से निजात दिला देंगे, anti-bacterial गुनों से भरपूर होता है, anti-fungal गुनों से भरपूर होता है, तो जो फंगल infection के कान आपके बाल तूटते थे, ये उन से आपको बचा देगा, तो दोस्तों, आपको तेजपत्ता का सेवन जरूर करना चाहिए, यदि आप किसी भी परकार के दर्द का इलाज करना चाहते हैं, चाहिए घोटनों का दर्द हो, जोडों का दर्द हो, किसी भी परकार के हड़ियों को मजबोत बनाना चाहते हूं तो चले अब आपको बताते हैं कि तेजपते का प्रियोग आपने करना कैसे है दोस्तों आपने क्या करना है तीन से चार तेजपते लेने हैं आप तीन लेसकते हैं, चार लेसकते हैं, पांस लेसकते हैं और जब यह है पानी उबल उबल कर एक कप रह गया, तो दोस्तो आपका नुस्खा रह डी है, अब आपने इस तेज पत्ते के पानी का सेवन करना है, यदि आप इस तरीके से तेज पत्ते का सेवन नहीं करना चाहते हैं, तो दोस्तों देर किस बात की है आप भी तेजबते का सेवन शुरू कर दीजी और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना दीजी तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो यदि आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सेयर जरूर कीजी इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजे ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की नोटिकेशन आत रहे धन्यवाद दोस्तों